हलो माइ ब्यूटिफुल सोल तो कम बाक टू मैं चैनल टार विशिवी चुपल एट गाइस रीडिंग को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूंगी अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो गाइस प्लीस सब्सक्राइब मैं चैनल गाइस एक हैं तो हो सकता है सभी के साथ resonate हो हो सकता है ना हो तो आप इस रीडिंग को positive way में लीजेगा जितना आपसे resonate हो से रखिए बाकी को ignore कीजे और guys एक timeless रीडिंग भी है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुँचेंगे तब आपसे resonate करेगी और यह रीडिंग सभी zodiac sign के लि आज का जो हमारा topic रहने वाला है वो यह है कि आपके person के true intentions basically आपको लेकर क्या है ठीक है इस person के true intentions इरादे क्या है आपके लिए सो हम energy oracle से सबसे पहले देखेंगे कि इस person के इरादे आपको लेकर क्या है energies क्या है प्लीज गाइड कीजे angels मेरे viewers के partners के इरादे true intentions मेरे viewers को लेकर क्या है झूल्सुर्णान है प्लादे आपके इस सबस्क्रादे लिए okay women holding a coin walking away strength action all tied up and attachment receipt card clarification happy family six chakra okay dear so here what comes here 4 chakra archangel rafael 5 archangel gabriel 6 archangel metatron energ and insert чески redemption three six this heart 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 तो इसका मतलब है आपके person के दिल में आप हो, ठीक है, इस person के जो दिल की अगर मैं बात करूं, क्योंकि HEART CHAKRA का CARD आया है, तो इस person के दिल में आप ही आप हो, ठीक है? और यहाँ पर मुझे ये भी ENAERđजी लग रही है कि यह person आपको बहुत APPRECIATE करते हैं and इनका हमेशा ही मन होता है आपसे बात करने का because यहाँ पर card फिफ्ट चक्रा का आया है, थ्रॉट चक्रा का आया है ठीक है, तो यह person की दो ख्वाइशें जो मुझे नजार आती है मतलब दो चीजें जो strong निकल कर आई है पहला यह कि इस person के दिल में सिर्फ और सिर्फ आप है क्योंकि यहाँ four चक्रा का काड है, heart चक्रा का काड है दूसरा third चक्रा का काड है तो मतलब यह यह दिखा रहे है कि इस person को हमेशा ही मन होता है आपसे बात करने का मतलब यह कभी भी ऐसा नहीं चाहते है कि आप दोनों के बीच में no contact situation हो ठीक है तीसरी energy appreciation किया तो मुझे definitely यह energy लग रही है कि यह person आपको काफी appreciate करते है ठीक है, आपकी बहुत चादा तारीफे करते हैं ठीक है, आपके कामों की तारीफे करते हैं या फिर जो भी आप काम करते हो जो भी आपका profession है आपकी जो भी हरकते हैं बड़ यह person appreciate करते हैं यहाँ पर यहाँ पर card है deceit का तो मुझे deceit card कही न कहीं बात करता है कि जो आपका partner है कही न कहीं थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है आपकी partner की इनर्जी को देखकर जैसे यह person पूरी तरीके से हम यह नहीं कह सकते कि holy soul है एक ठीक है मतलब एक pure soul because मुझे यह से एनर्जी लग रही या तो इस person के under addictions है या फिर जिद हो सकती है गुसा हो सकता है या फिर कुछ तो negativity मुझे यहाँ पर नजर आई है with a deceit card मतलब एक इन्टेंशन की अगर मैं बात करूं इस person के दिल में आप है इस person को आप से बात करना बहुत अच्छा लगता है लेकिन कुछ लोग उनके दिल में सारी चीज़े होती है लेकिन कुछ लोग फिर भी थोड़ा सा connection में दिमाग का इस्तमाल करी लेते हैं दिमाग का इस्तमाल करना बुरा नहीं है लेकिन चलाकी करना I think बुरा है ठीक है मतलब चलाकी करना का मतलब होता है कि अपने सामने वाले पात्नर को थोड़ा सा innocent समझ लो अपने आप को सब्सक्राइब समझ लो और उसको उसके पीट के पीछे कुछ ऐसी चीज़ें कर दो और सोचो कि उसको पता ना चले ठीक है जादा कुछ गलत नहीं करना लेकिन फिर भी यूनो एक होता ही कि connection में transparency होनी चाहिए कि ऐसा trust हो कि आप मेरे पीट के पीछे भी कुछ गलत नहीं करेंगे पर deceit card कही ना कहीं बात कर रहा है कि इस person के अंदर कुछ ना कुछ तो deception है कुछ ना कुछ ऐसी energy बात मुझे लग रही है all tied up की energy है इस person की energy में यह है कि आपको अपको अपने आपसे बंधा हुआ यह person महसूस करते है मतलब इनको ऐसा लगता है कि आपसे दूर नहीं जा सकते है क्योंकि यहाँ पर energy काफी ऐसी निकल कर आई है कि यह person को यह लगता है कि आपसे दूर नहीं जा सकते है लेकिन deceit card कहीं नहीं यह दिखा रहे है या फिर नराज हो जाना आपसे या फिर गल्ती करना और ब्लेम आप पर डाल देना कुछ इस तरीकी की हरकती यह person डेफिनिटली करते हो सकते हैं इस connection में और यह आपके बारे में क्या सोचते हैं यहाँ पर और क्या intentions हैं यहाँ पर आपको बहुत ही workaholic मानते हैं woman holding a coin है मुझे यहाँ पर यह भी energy लग रही है guys बहुत सारे लोगों के लिए deceit और happy family यहाँ पर आया था यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि आपके जो person है वो आप से उन्होंने अभी तक जिन्दगी में अगर थोड़ी बहुत भी चलाकी की है या फिर थोड़ा बहुत भी आपको ऐसा feel हुआ है कि bitter feel हुआ है आपको ऐसा लगा है कि मेरे को priority नहीं दी है तो मुझे ऐसा लगता है कि current family ही रही होगी because जैसे लग रहा है कि यह person के साथ एक तरफ आप है एक तरफ family है तो इस person का जुकाफ with deceit card मुझे लगता है family की तरफ जादा है क्योंकि clarification में happy family आई है जो मुझे message दे रही है कि इस person के लिए आप से जादे important family रही है या फिर अभी भी है तो ये एक तरीकी की चलाकी आप बोल सकते हैं कि ये person आप से जादा अपनी family की खुशी के बारे में सोचते है अपने parents की खुशी के बारे में सोचते है ठीक है इसके अलावा मुझे हाँ पर ऐसी energy नहीं लग रही है कुछ और जादा ठीक है ये है कि हाँ अगर कोई ये बोले कि आप में और family में जादा important कौन है तो आपके person कहेंगे family जादा important है ये वाली energy हाँ पर मुझे थोड़ी सी नजार आई ये इस person की energy है ठीक है बागी ये person आपको काफी workaholic मानते है काफी ऐसा person मानते है जो बहुत ही hard work करता है ठीक है और हमेशा ही खुद पर dependent रहता है ऐसी वाली energy है strength में भी देख रहे है angel of strength तो ये भी मानते हैं कि आप में काफी strength है आप में काफी guts है और आप एक earth angel की wife इस person को आप से आती है with angel of strength card कहीने कि इस person को भी हिम्मत मिलती है ठीक है एक चीज़ जो मुझे यहाँ पर strongly नज़र आ रही है with throat chakra का card यहाँ पर यह बताने की कोशिश कर रहा है कि आपका जो communication है ठीक है आपकी जो बाते हैं ठीक है कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनकी बाते ही heal कर देती है मतलब वो बात बोलते ही है और इंसान सामने heal हो जाता है बैठकर तो throat chakra की energy यह बताने की कोशिश कर रही है कि हो सकता है कि आपके जो तरीका हो बात करने का इस person के साथ आपकी बाते सुनकर यह person heal हो जाते है ठीक है और इस person में strength आ जाती है ठीक है कभी-कभी कोई इंसान है जो बहुत जादा demotivate हो गया है life से हार गया है आप उसके साथ 5 minute बैट गया है और आपने उसे fully charge कर दिया उसकी battery charge कर दिया उसे motivation दे दिया उसे काफी motivation से भर दिया काफी motivate कर दिया ठीक है तो उसमें एक power आ जाएगी उसमें एक strength आ जाएगी तो वो strength और वो power की बात यहाँ पर हो रही है कि यह person कभी अगर हारते हैं या फिर काफी depressed होते हैं या फिर कुछ problem में होते हैं तो आपकी बाते शायद इस person के इंस्पायर कर देती है इतना motivate कर देती है कि यह person दोबारा से strength में आ जाते है तो यह पहले तो आपको भी strength में देख रहे है दूसरा यह person के अंदर भी बहुत strength आ जाती है आपसे बात करते ही इस तरीकी का message यहाँ पर आ रहा है यहाँ पर walking away का भी card है तो मुझे आसी energy भी लग रही है कि इस person के energy में थोड़ा सा जिसमाने का यह person अपनी feeling से डरते है कुछ लोग को आपने सोना होगा कि वो भागते हैं connection से तो कुछ लोग तो इसलिए भागते है क्योंकि वो cheater होते हैं कुछ लोग इसलिए भागते हैं क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि वो आपको deserve नहीं करते हैं आप उनसे जादा better deserve करते हैं या फिर आप उनके साथ खुछ नहीं रह पाएंगे जो बहुत जादा genuine love करने वाले लोग होते हैं वो इसलिए भागने लगते हैं क्योंकि उनको अपने उपर तुना confidence नहीं होता है connection में वो आपको जादा special देख रहे होते हैं लगता है कि आप इतने special हैं आप उनके साथ खुछ नहीं रह पाएंगे आप उनके साथ कहीं दुख ही ना रहें तीसरे वो लोग होते हैं जो तीसरे कहीं न कहीं वो लोग होते हैं जो अपनी feelings से भागते हैं ठीक है अब अब इसका इसका आप लोग comment section में reply दीजेगा अगर आप angry करते हैं तीसरे वो लोग होते हैं जो love से ही भागते हैं उनको इतना डर लगता है अपनी feelings को accept करने में क्योंकि वो हमेशा ही cool रहे हैं बहुत ही उन्होंने हमेशा ही cool वाली energy में जिंदगी निकाली है और ऐसे लोगों को जब love हो जाता है तो वो ऐसे हो जाते हैं कि यह मुझे क्या हो गया तो वो इंसान जब अपनी feelings को आपके लिए देखता है कि वो आपके लिए क्या feel कर रहा है और कितना जादा आपके लिए possessive हो रहा है तो ऐसे लोग ना कहीं भागने लगते हैं क्योंकि उनको लगता है कि ऐसा प्यार अगर मुझे हो गया ठीक है तो मेरी life खराब हो जाएगी तो कुछ लोग इसलिए भी भागते हैं क्योंकि वो अपनी खुद की intense feelings से डर जाते हैं अगर मैं जादा समय इस चीज में और रहा या रही तो बतानी क्या होगा ठीक है अपनी intense feelings को control नहीं कर पाते हैं तब भी वो run करने लगते हैं ठीक है जैसे कहते हैं कि अगर आपका heart chakra over active है तो भी problem है ठीक है और active है ही नहीं तो भी problem है ठीक है तो हर चीज limit की ही होनी चाहिए ठीक है तो अगर आप बहुत जाल से किसी का thought chakra बहुती जादा over active होता है तो वो इनसान बोलता ही जाता है बोलता ही जाता है कुछ भी बोल रहा है जैसे मन में आ रहा है वैसे बोल रहा है ठीक है और कोई बात अपने मन में नहीं रख पा रहा है तो ये वाली energies होती है जब आप बहुत जादा किसी भी चीज में over हो जाते हो तो ये भी कुछ लोगों के लिए energy हो सकती कि इस person के दिल में आपके इतना अपार प्रेम है कि अपनी ही प्यार से भागते हैं ये person ठीक है कुछ लोगों के लिए definitely ये message आया है action का card है ये देखिए guys ये person आपको बहुत ही action oriented मानते हैं ठीक है इनके intentions में ये भी नजर आता है कि ये person हमेशा ही आप ही की तरफ भागते है action card कहीं न कहीं है दिखा रहा है कुछ लोगों का यहां पर सवाल होता है कि ये person के लिए कोई action नहीं लेते हैं लेकिन कहीं न कहीं ये person की energy मुझे ये लग रहा है कि इतना appreciate करते हैं आपको कि ये person आप से दूर रही नहीं पाते हैं इनका action तो हमेशा आप ही की दिशा में होता है ठीक है ये भी यहां बर message मिल रहा है सब कुछ इस person को आप से बंधा हुआ लगता है आपको भी ये person मुझे लगता है काफी action oriented देखते हैं मतलब अपने career के प्रती अपने कामों के प्रती और हर चीज के प्रती बहुत ही जादा इमांदार और बहुत जादा loyal ठीक है appreciate करते हैं और काफी मुझे ऐसा भी लग रहा है इस person की अंदर आपको लेकर attachment भी बहुत है ठीक है ये वाली energy है मतलब काफी attached मुझे ये person आपसे नजर आते हैं ठीक है जो भी चीज में balance गया जिस भी चीज में आपने over किया वही problem create होती है ये energy आपके person की है तो अगर हम overall बोलें तो इस person की जो नियत है आपको लेकर वो उतनी बुरी नहीं है ठीक है हाँ बस ये है कि family के respect मुझे लगता है कि आपकी priority नहीं family की priority है और कुछ लोग के लिए ये भी message आ रहा है कि ये person अपनी intense feeling से भागते हैं ठीक है डेटिंग और इंत करहिं है सबम्या ROBji ₦ इंत कर्दोड में कि अव्याव आंप सब्सक्रिवेश अच्छंच्ड अऴर ने कर्यो थोगतां you ढ़ते है कि आता है intention सही है आपके person की देखिए तो इनको बहुत ही जादा पसंद है आपको date करना आपके साथ date करना आपके साथ मिलना आपके साथ बाते करना आपके साथ quality time spend करना काफी पसंद है connection card दिखा रहा है कि strong connection, strong bond ये person आपके साथ feel करते है and काफी ही जादा romantic feelings, romantic love connection मुझे ये नजर आता है ये person की ये भी energies आपको लेकर है यहाँ पर मुझे ये भी नजर आ रहा है guys कि आपका जो भी bubble phase है इस person के साथ ये person वैसी ही जिन्दी आपके साथ जीना चाहते हैं ठीक है जैसे भी आपका bubble phase connection में इस person के साथ रहा है ये वैसी ही जिन्दी जीना चाहते है ठीक है और मुझे ये भी energy लग रही है इस person की कि आपके बिना ये person अपने आपको काफी distorted feel करते है ठीक है अगर आप दूर दूर भी है बट या आपकी बात हो रही है तो इस person कामों में इतना जादा मन लगता है खुशी से सारे काम करते हैं और वह बट अगर यहां पर अगर ये person के साथ आपकी बात नहीं हो रही है या आपके साथ कोई tension चल रही है आप दुनों का जगड़ा हो रखा है ठीक है आप दुनों की बन नहीं रही है तो ये person की भी energy distorted हो जाती है फिर इनका भी कामों में मन नहीं लगता है इस person का mood पू इनका कामों में मन लगता है, यह energy है, creativity का card है, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप एक business partner भी इस person को नजर आते हो, कि अच्छा business कर सकते हैं आपके साथ, क्योंकि हो सकते हैं, आप भी creative हैं, यह person भी creative है, तो दो creative लोग मिलेंगे, तो कुछ अच्छा create करेंगे, ठीक है, और, यहा करते हैं, ठीक है, तो मतलब इस person की मैं अगर इरादों की बात बोलूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ज़्यादा गलत इस person की इरादे नहीं है, ठीक है, जो थोड़ा बहुत भी चलाकी वाली हरकते हैं इस person की, वो भी इसलिए हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं अपने intuition को यह person अच्छे से follow नहीं कर पाते हैं, ठीक है, या फिर बहुत जादा family lover types लड़का या लड़की हो सकता है, ठीक है, mother, mama's boy हो सकता है, mama's girl हो सकती है, तो यह वाली energy हाँ पर नजर आ रही है, ओके, so guys, यह आपकी reading, हाँ होग आपको यह reading पसंद आई हो, reading पसंद आई है, तो